तो guys welcome to ChapLess Gaming. आशा करता हूँ आप सब लोग बढ़िया होंगे। तो आप सब तो जानते ही होंगे कि मैं मेरे चैनल पे शॉर्ट्स रिलेटेड वीडियो अपलोड करता हूँ। बहुत सारा गेम के, कभी-कभी efootball 25, कभी-कभी आर डी आर टू, कभी-कभी अपना अनचार्टेड 4 और बहुत सारा ऐसे गेम है जिसको मैं मेरे चैनल में अपलोड करता हूँ। तो भाई काफ़ी बार ये होता है कि बहुत सारा यूट्यूबर है जो आ, अपना अपना चैनल में गेम प्ले बनाता है और एक स्पेसिफिक गेम खेलता है और उस, उसके ऊपर बहुत खर्चा करता है। आ, अगर बात करें Bgmi, बात करें efootball 25 की, तो वो करते हैं। तो भाई आज का वीडियो बनाने का मेरा यही ख्याल है कि आ, मैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो efootball 2025 के ऊपर ही क्रिएट करता हूँ। तो आ, बहुत सारा ऐसे बंदे होंगे कि आ, उन्हें भी 2025 efootball खेलना बहुत ही पसंद होंगे। तो आ, मैं असली मुद्दे की बात कर रहा हूँ। भाई efootball में ना इवेंट चलता होता है, मतलब हर वीक इवेंट आता है, लाइक थर्सडे को आता है और मंडे को भी आता है। तो उसमें एपिक दिया जाता है और बहुत सारा अच्छा अच्छा प्लेयर दिया जाता है। तो इस बार क्या हुआ, इस बार एम एस एन का जो एक कोलैबोरेशन हुआ मेसी, नेमार और सुआरेज का, वो efootball में दिया हुआ है। तो बहुत सारे बंदे ऐसे हैं कि भाई अपना बहुत खर्चा, बहुत पैसे इसमें लगा देते हैं, क्योंकि बहुत सारा कॉइन स्पेंड कर देते हैं और बाद में उन लोगों को नुकसान हो जाता है। तो भाई मैं कुछ सिमिलर टिप्स देने के लिए आप लोगों को ये वीडियो बता रहा हूँ, सॉरी ये वीडियो बना रहा हूँ। तो भाई देखो, अगर आप एक अच्छे प्रोफेशनल यूट्यूबर हो, आपका यूट्यूब से कोई अर्निंग होता है, उसके बाद आप गेम पे वो अर्निंग इन्वेस्ट करते हो और उसमें व्यूज़ आते हैं और आप फिर से पैसे कमाते हो। अगर आप ऐसा हो, ऐसा बंदे हो, तो मैं बिल्कुल आपको बोलूँगा कि आप पैसा खर्च करें। लेकिन आप एक स्टूडेंट हो और आपका कोई जॉब नहीं है, आप एंटरटेनमेंट के लिए गेम खेलते हो, ठीक है। तो भाई मेरा सलाह आप लोगों को लिए, तो भाई मेरे सलाह आप लोगों के लिए यही रहेगा कि आप लोग आ, गेम पे ज़्यादा मत खर्चा कीजिए, क्योंकि अगर आप लोग ज़्यादा गेम पे खर्चा करोगे वो आप फिर से वापस नहीं ले पाओगे। तो मेरा कहने के मतलब यही है कि अगर आपका अच्छा खासा अर्निंग हो रहा है कहीं से और आप उसमें इन्वेस्ट करते हो तो वो बड़ी बात है। लेकिन आप अगर कुछ पैसा वैसा नहीं कमाते हो, बस एंटरटेनमेंट के लिए खेलते हो, तो भाई अगर आपका फाइनेंशियल कंडीशन उतना स्ट्रांग नहीं है तो आप उतना ज़्यादा गेम पे खर्चा मत कीजिए भाई। मैं ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि यूट्यूब खोलते ही efootball two zero two five related बहुत सारा वीडियो मेरे सामने आता है और आ, जो जो बड़े बड़े यूट्यूबर्स होता है उन लोग तो पैक ओपनिंग करते रहते हैं क्योंकि उन लोगों के पास वैसे है, आपका खर्चा करने के लिए फाइनेंस है, लेकिन आपके पास वो नहीं है। आप लोग कमेंट में लिखते हो कि भाई मेरे पास तो उतना कमेंट, उतना सॉरी उतना कॉइन नहीं है, उतना वो नहीं है, उतना वो नहीं है, मुझे कॉइन चाहिए डॉट डॉट वगैरह। भाई लोग उन लोग भाई कमा रहे हैं और उसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं, लेकिन भाई आप लोग कमा नहीं रहे हो, आप लोग सिर्फ इन्वेस्ट करने की सोच रहे हो। तो भाई मैं आप लोगों के लिए यही बोलूँगा कि ये सब बकवास चीज़ मत करो भाई, क्योंकि हाँ कभी-कभी कुछ पैसा अगर आप खर्चे करते हो वो similar 200 100 for your entertainment efootball game में, तो वो भाई अच्छा है, वो ठीक है मेरे हिसाब से। मैं अपना ओपिनियन बता रहा हूँ, मैं किसी दूसरे आ, का ओपिनियन नहीं बता रहा हूँ। तो इसमें मैं मेरी बात आप लोगों को बोल रहा हूँ, तो अगर आप लोगों को पसंद आएगा तो आप लोग ये सलाह लोगे, और आप लोग अगर आप लोगों को अगर नहीं पसंद आएगा तो आप लोग सलाह नहीं लोगे, ये आपका मर्जी है। तो भाई मेरे ये वीडियो बनाने का एक ही मकसद है कि आप लोगों को वार्न कर सके, क्योंकि ये जो इवेंट वगैरह होता है गेम में भाई ये चलता रहता है भाई। आज एक नया प्लेयर आया, कल दूसरा नया प्लेयर आएगा, फिर से कभी ये लियो मेसी का और भी ज़्यादा अच्छा प्लेयर देगा, और भी सुआरेस का बहुत अच्छा प्लेयर देगा, हो सकता है। अगर आप लोग अफोर्ड कर सकते हो तो ही लीजिए, और अगर आप लोग अफोर्ड नहीं कर सकते हो, अगर आपका फाइनेंशियल वेरी वीक है, तो भाई इसमें मत जाइए। अगर आप रोज़ ये चीज़ देखते हो ना रोज़, तो मैं समझ सकता हूँ कि आप लोगों के अंदर भी एक ये लेने का एक क्या बोलते हैं, एक अंदर से विश होता है कि हम ये ले वो ले, लेकिन भाई मैं यही आप लोगों को बस बोलूँगा कि आप लोग अगर नहीं कमाते हो और आप लोग स्टूडेंट हो तो गेम पे ज़्यादा खर्चा मत करो। हाँ, अगर आपका मकसद है आप गेमिंग कम्युनिटी क्रिएट करेंगे, अच्छे अच्छे वीडियोस क्रिएट करेंगे, उस लिए आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं, आ, उसमें अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है उस लिए आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो इट्स फाइन। और अगर नहीं है तो मैं यही बोलूँगा कि आप लोग गेम पे ज़्यादा खर्चा मत करो। सो, बस आज की वीडियो थोड़ा लंबा है, थोड़ा लंबा हुआ, मैं जानता हूँ मेरा हिंदी थोड़ा वीक है, कभी-कभी मैं बोल भूल भाल हिंदी बोल देता हूँ, सो आ, इसलिए आपसे क्षमा माँगता हूँ। और thanks for watching, bye bye.